नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे पीईटी लेखपाल भर्ती के नोटिफिकेशन के बारे में। साथ ही चयन बोर्ड की तरफ से शिक्षकों के खाली पदों को लेकर एक आदेश भी जारी हुआ है। इसके अलावा प्राथमिक शिक्षक भर्ती, साथ ही यूपी टीईटी को लेकर और यूपी पीएससी की GIC प्रवक्ता भर्ती के बारे में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही शेयर करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, पीईटी को लेकर जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत सारे अभ्यर्थी कहीं ना कहीं लेखपाल भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। पहले आयोग की तरफ से दावे किए जाते थे कि जैसी पीईटी की परीक्षा होगी उसके बाद में हम पचास हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी कर देंगे। पिछले अगर बात की जाए छः महीनों से छात्रों को पीईटी में फंसा कर रखा गया, लेकिन उसके बाद अभी तक किसी भी नई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। ऐसे में छात्र कहीं ना कहीं लेखपाल भर्ती का भी नोटिफिकेशन का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन जो जानकारी आयोग के माध्यम से मिली है वो मैं आप सभी को बता देता हूं। जैसा कि आप सभी को जानकारी दी गई थी कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता की भर्ती को लेकर जल्द नोटिफिकेशन इसी महीने जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अब जानकारी निकल कर आ रही है कि यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से इस महीने के अंत में हो सकता है कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया जाए, जिसको लेकर हंड्रेड परसेंट संभावना नहीं बन रही है। आयोग का कहना है कि थोड़ा सा यहाँ पर डिले हो सकता है। जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता का जो नोटिफिकेशन होगा या तो इस महीने या फिर अगर बात की जाए अगले महीने की स्टार्टिंग में जारी किया जा सकता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है लेखपाल भर्ती को लेकर, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी आज भी कंफ्यूजन प्रिपरेशन करें कि ना करें, परसेंटाइल को लेकर परेशान है तो कट ऑफ को लेकर भी परेशान। लेकिन अगर बात की जाए आयोग के एक अधिकारी के आधार पर तो उनके माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिली है कि लेखपाल भर्ती का जो नोटिफिकेशन होगा अब दिसंबर में ही जारी किया जाएगा। नवंबर में नोटिफिकेशन जारी होने की कोई संभावना नहीं है। भले ही तमाम मीडिया रिपोर्ट्स के माध्यम से आपको ऐसी जानकारियां देखने के लिए मिल रही हैं, लेकिन लेखपाल भर्ती का जो नोटिफिकेशन होगा वो आपको दिसंबर महीने के अंदर देखने के लिए मिलेगा। जानकारी देखने के लिए मिली है कि शासन को लेकर यहाँ से जो नियमावली में संशोधन करना था ट्रिपल सी को लेकर, उसका कार्य कर लिया गया है, लेकिन इससे संबंधित और भी कई कार्य अभी बाकी हैं, जिसके चलते लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन अब आपको दिसंबर में ही देखने के लिए मिलेगा। और परीक्षा कब तक होगी ये तो आप सभी को नए परीक्षा कैलेंडर के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। तो लेखपाल भर्ती को लेकर आयोग की तरफ से जानकारी मिल रही है कि दिसंबर के अंदर आपका नोटिफिकेशन जारी करते हुए आगे की कार्रवाई शुरू होगी। परीक्षा जनवरी फरवरी में जाने की संभावना है। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर, जो कि संबंधित है चयन बोर्ड की तरफ से जारी शिक्षकों के खाली पदों को लेकर नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें कहीं ना कहीं शिक्षकों के खाली पदों का डाटा मांगा गया है।
दोस्तों, यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए शिक्षा निदेशक आप सभी के सामने देखने के लिए मिलते हैं, उसी क्रम में पेशक की अगर बात की जाए यहाँ पे तमाम जानकारियाँ देखने के लिए मिलेगी। साथ ही बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस का नोटिफिकेशन आप सभी के सामने आता है। नीचे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा विषय को लेकर कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज की विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत निर्गत पैनल के प्रति संस्था में कार्य करने वाले तदस्थ शिक्षकों का विवरण यहाँ पे मांगा गया है। उसी को लेकर अगर बात की जाए चयन बोर्ड की ओर से यहाँ पे आप सभी के सामने जानकारी आती है। शिक्षा निदेशक की तरफ से मांग की गई है कि क्रम संख्या, मंडल, जनपद, साथी पैनल आवंटन होने की विद्यालय का नाम, विषय की बात की जाए या फिर तदस्थ शिक्षक की बात की जाए या फिर अभ्यर्थी की बात की जाए, ये सारी जानकारी यहाँ पे मांगी गई है, जो कि मेल के माध्यम से आज की पाँच बजे तक यहाँ पे कहीं ना कहीं डिमांड की गई थी, लेकिन नोटिफिकेशन देर रात को जारी हुआ है। जो भी होगा आप सभी को बता दिया जाएगा। फिलहाल आसान भाषा में कहा जाए तो तदस्थ शिक्षकों को लेकर यहाँ से जानकारी मांगी गई जो कि चयन बोर्ड की ओर से है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में प्राथमिक भर्ती को लेकर एक बार फिर से आर पार का मामला आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर आपको याद होगा तो पिछले महीने से पहले, लगभग डेढ़ महीने पहले की बात है, प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर इको गार्डन में हजारों की संख्या में आपको जन सैलाब देखने के लिए मिला था, जहां पर अभ्यर्थियों के माध्यम से आरक्षण को लेकर एक बड़ा धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया था, जहां पर कहीं ना कहीं सरकार के ऊपर आरोप लगाए गए हैं कि उत्तर प्रदेश की भर्तियों में आरक्षण को लेकर घोटाला हुआ है। छात्रों का कहना है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में भी ऐसा देखने के लिए मिला, उसी के आधार पर बड़ी संख्या के अंदर जन सैलाब देखने के लिए मिला था। इस बार जो धरना प्रदर्शन होने वाला है वो आपको कल की तारीख में देखने के लिए मिलेगा, जहां पे अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के लगभग सभी मंत्री विधायकों की तरफ से इस धरना प्रदर्शन को समर्थन भी दिया गया है। साथ में समर्थन पत्र जारी करते हुए लिखित तौर पर इस मुद्दे को उठाया भी गया है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के अंदर आरक्षण घोटाले को लेकर एक सौ छप्पन दिनों से चलने वाले धरना प्रदर्शन को लेकर तेईस तारीख को एक निर्णायक धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिलेगा, जिसके क्रम में जानकारी आप सभी यहाँ से देख पा रहे हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए चाहे वो सपा की हो या फिर बसपा की या फिर अगर बात की जाए कांग्रेस के, तमाम यहाँ पे आप सभी के जो नेता हैं वो गण हैं वो देखने के लिए मिल सकते हैं। साथ ही अगर बात की जाए किसान आंदोलन के जो राकेश टिकैत जी हैं वो भी यहाँ पे मौजूद रहने वाले हैं। जानकारी देखने के लिए मिल रही है कल की तारीख में एक बड़ा धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिलेगा। उसी को लेकर यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिलेगा समर्थन पत्र के माध्यम से अलग अलग मंत्री विधायकों की तरफ से जानकारी दी गई है कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर ओबीसी के 27 परसेंट, एस सी के 21 परसेंट आरक्षण का घोटाला किया गया है। अब ऐसे में कहीं ना कहीं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के आरक्षण को लेकर कल की तारीख में आर पार आपको देखने के लिए मिलेगा। जानकारी के मुताबिक अगर देखा जाए तो हजारों की संख्या में लखनऊ के अंदर कल अभ्यर्थी सड़कों पर उतरेंगे। जो भी अपडेट होगी इस चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाएगी। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है यूपीटीईटी 2021 को लेकर। अगर आप भी यूपी टीईटी 2021 की परीक्षा देने वाले हैं तो मेरी ओर से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद है कि पहली बार में आप सभी क्वालिफाई हो जाएं, बार बार आप सभी को यूपी टीईटी परीक्षा ना देनी पड़े। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से जारी नोटिफिकेशन के क्रम में जानकारी दी जाती है 22 नवंबर 2021 को कि डीएलएड की अगर बात की जाए प्रशिक्षण 2019 के द्वितीय सेमेस्टर उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थियों को शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 के लिए आहर अभ्यर्थियों के अंक पत्र सत्यापित करने के विषय में जानकारी दी जाती है। उनका यहाँ पे कहना है कि द्वितीय सेमेस्टर के जो अभ्यर्थी होंगे उत्तीर्ण कर चुके हैं, शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए एलिजिबल हैं, अंक पत्र सत्यापित किए जाने को लेकर मार्गदर्शन उपलब्ध कराने की अपेक्षा की गई है। उक्त के आलोक में आपको निर्देशित किया जाता है कि इस वेबसाइट पर आकर आप सभी को डाइट से लॉगिन करना होगा और लॉगिन करते हुए डीएलएड के प्रशिक्षण 2019 के अभ्यर्थियों के अंक पत्र को यहाँ पर वेरीफाई करते हुए छात्रों को यहाँ पे कहीं ना कहीं टेस्ट कराने की सुविधा देखने के लिए मिलेगी। आसान भाषा में कहा जाए तो डीएलएड वाले छात्रों के लिए है जिनकी यहाँ पे वेरिफिकेशन करानी है, लेकिन आपको भी जाने से पहले आपकी जो भी इंटरनेट की कॉपी है अगर आपके पास ओरिजिनल नहीं है तो ऐसे में आप लोग भी अपने डाइट से इसको टेस्ट कराएं। बाकी जिन्होंने कॉलेज से किया है बीएड वाले अभ्यर्थी जैसे कि वो वहाँ पर अपने कॉलेज से जाकर इसको सत्यापित करा सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए यूपीपीएससी GIC प्रवक्ता छात्रों के लिए खुशखबरी देखने के लिए मिल रही है, जानकारी देखने के लिए मिली है यूपीपीएससी की तरफ से। जैसा कि आप सभी को लगातार मैंने पिछले कई दिनों से GIC परिणाम को लेकर जानकारी देनी शुरू की है, क्योंकि लगातार अभ्यर्थी पूछ रहे थे। ऐसे में कहीं ना कहीं आयोग के अधिकारियों से लगातार जानकारी लेने का प्रयास भी था। जानकारी देखने के लिए मिली है कि यूपीपीएससी की तरफ से GIC का परिणाम पूरे तरीके से तैयार कर दिया गया है। ऐसे में जानकारी उन्होंने ये भी दी है कि आगामी एक हफ्ते के अंदर इस परिणाम को जारी कर दिया जाएगा। कुछ यहाँ पे छोटे-मोटे काम बचे हुए हैं, जैसी औपचारिकताएं पूरी होती हैं उसके बाद में इसका परिणाम जारी हो सकता है। अब होने को ये 30 तारीख से पहले भी जारी हो जाए या फिर दिसंबर के पहले सप्ताह में जारी हो, ये डिपेंड करेगा आयोग के चेयरमैन पर। लेकिन जो जानकारी अभी तक मिली है उसके अनुसार देखा जाए तो यूपीपीएससी GIC का परिणाम तैयार हो चुका है। अब कभी भी ये परिणाम आप सभी का जारी कर दिया जाएगा। तो ऐसे में अभ्यर्थियों से यहाँ से 30 तारीख तक आप सभी इंतजार करें, तो उसके बाद उम्मीद है कि आपका परिणाम जल्द देखने के लिए मिल जाएगा। यूपीपीएससी GIC का परिणाम तैयार कर दिया गया है। आयोग की तरफ से जैसी अनुमति मिलती है आपको वेबसाइट पर भी देखने के लिए मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियाँ आपको मिलती रहें।